आपके पास पैसे नहीं है तो मेरे साथ जुड़कर भी आप काम शुरू कर सकते हो मेरे साथ जुड़ने के लिए आपको नीचे कमेंट बोक्स में आपका फोन नमबर और अपनी लोकेशन सेंड कर देनी है हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत है आपके चैनल सचिन कुंडो इन को कहाँ मिलेगा आँ चलो वीडियो को शुरू करते हैं नमबर एक बैलोन बजनी स्टार्ट करने के लिए कितना खर्चा आएगा नमबर दो बैल्ण बिजनीच को करने के लिए क्या-kया चाहिए नम्बर ही बैलनं का काम कहां से आएगा जो आपने डिखोरेसे औरूशन कर कितना profit होता है कितना margin मिलता है आपको नमबर 6 आप अपनी marketing कैसे करोगे नमबर 7 इस business को start करने में कितना दिनों में आपका profit होने लग जाएगा अब हम बात करते हैं first point की balance business के लिए कितना खर्चाएगा इसमें आपको एक machine चाहिए और आपको कुछ balance बैलून चाहिए होंगे इसमें minimum quantity आपके पास दो से तीन हजार गुबारे होने ही चाहिए और आपके पास happy birthday का भी बैलून होने चाहिए और कुछ stars और कुछ bottles तो इसका टोटल जो खर्च है वह एक पंद्रा सो तक की machine आजाती है और बैलून है वह एक रुपय का एक आता है happy birthday वाले बैलून आपको सो से डेड़ सो रुपय में मिल जाते हैं एक star आपको 20 रुपय का मिल जाते हैं इसमें total खर्चा आपका 4000 तक का आएगा नमबर दो अब हम बात करेंगे कि आपके पास कैसे काम आएगा कहाँ से आप किसी को कौंटक्ट करेंगे को कौंटध कर सकते हो नमर एक है YouTube नमबर दो है आप Google पर कोई ैड़ अपनी लगा सकते हो नमबर तीन है आप बगरी के पास अपना काड या उन्हें contact number दे सकते हो वहां से आप कर सकते हो फॉर्थ point के बारे में बात करेंगे हम on-line करें या offline online आप करते हो तो आपका जो जो काम है वो ज़्यादा आएगा और offline में थोड़ा सा कम आएगा काम तो आप इसे online offline दोनों ही करें online में ज्यादा आपका काम आएगा वैसे उसमें online में आपका खर्च भी add लगाने में खर्चा भी आएगा नमबर पांच है बैलौन बिजनिस में कितना profit होता है जो बैलौन का business है उसमें बहुत ज्यादा profit होता है नमबर साथ पर है इस बिजनिस को स्टार्ट करने में कितने दिन में प्रोफिट मिल जाता है आप जब स्टार्ट करोगे तो आपको शिरफ दो तीन दिन में आपका कार्ड और बैलून मसीन सब कुछ आ जाएगी और आपको एक अपते से जो आपका काम है वो आने लग जाएगा इसके रिकार्डिंग आपको कोई भी कुछन पूछने है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो थैंक्स फॉर वोचिंग